तो उसपे कुछ-कुछ लोगों के question आयाता कि driving test pass कैसे करें एक बार में ही तो इस वीडियो में मैं आपको वही बताऊँगा ये वीडियो देखने के बाद आप एक बार में driving test pass कर लोगे वो भी बिना पैसे दिये तो स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में अभी टाइम हो रहा है सुबह के साड़े च्छे और निकल चुका हूँ घर से अपनी टाटा नैनो को लेके तो ये देखलो अभी कुछ इस तरह के रास्ते पे हूँ ओफ रोडिंग कर रहा हूँ थोड़ी सी घर से निकलने के बाद थोड़ी सी ओफ रोडिंग करनी पड़ती है में रोड पे जाने के लिए रोड बहुत जादा खराब से हो रखे है कंस्ट्रक्शन का काम चलता रहता है आपे कभी रोड तोड़ते हैं फिर बनाते हैं फिर तोड़ते हैं फिर बनाते हैं तो जिसकी वज़े से रोड खराब रहते हैं लेकिन अब तो आदत सी हो गई है ऐसे जीने में अब यहां से तोड़ा सा ही रोड शुरू हो गया लेकिन कुछ टाइम बाद इसे भी तोड़ देंगे और इसे भी कर देंगे खराब और इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं बहुत ही जादा इंपोर्टेंट चीज तो बहुत टाइम पहले ना मैंने वीडियो बनाई थी कि ड्राइविंग कैसे सीखें कार चलाना कैसे सीखें तो उस पर कुछ-कुछ लोगों के कोश्चन आया था कि ड्राइविंग टेस्ट पास कैसे करें एक बा वहाँ पे बन जाता है पैसे दे के लाइसंस तो अगर मैं अपनी बात करूँ ना तो मेरे को ड्राइविंग सीखें अब ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है दो तीन महीं नहीं हुए हैं और मैंने एक बार में ड्राइविंग टेस्ट पास कर लिया था और लाइसंस मेरा एक कि दिन में बन गया था तो इसलिए आपको मैं बता सकता हूं कि एक बार में ड्राइविंग टेस्ट कैसे पास किया जाता है कि इन चीजों का ध्यान रखना होता है क्या चीजे करनी होती है क्या चीजे नहीं करनी होती क्योंकि यह आपको वहीं बता सकता है जो एक बार में मेरी तरह वैसे जादतर लोग ना पास नहीं हो पाते हैं पहली बार में जब मैं भी टेस्ट देने किया था तो दस में से यह लगा लो तीन चार बच्चे ही पास हुए थे बाकी सब फेल हो गए थे और वहां पर छोटी छोटी गलतियों पर भी फेल कर देते हैं दिक्कत तो आपको एकदम ही समय परफेक्ट गाड़ी चलानी पड़ती है बिना किसी मिस्टेक के एक होगी तो टेस्ट फेल हो जाता था और जो ड्राइविंग टैस्ट होता है वो रोड़ पे चलाने से बहुत अलग होता है ऐसा नहीं कि आपको रोड़ पे चलानी आगई तो आप ड् इसी रोड होती है चार टाइप के आपको टेस्ट देने पड़ते हैं तो सबसे पहले आपको वही बताता हूं कौन-कौन से टाइप के टेस्ट होते हैं एक तो होता है सबसे पहले रिवर्स एस बनाना होता है उसके बाद दूसरा होता है एट फॉर्मेशन उसके बाद होता है ट्रैफिक जंक्शन, उसके बाद होता है पैरलल पार्किंग, फिर होता है स्लोप में चड़ानी होती है गाड़ी, चड़ाई में, उसमें चड़ाई पे ले जाके आपको बोल देंगे एकदम रोक दो गाड़ी, फिर 10 सेकंड रोक की रखनी पड़ती है, फिर गाड़ी को चल लेते हो, फिर आपका लाइसंस बन जाता है, बोल देते हैं, घर चले जाओ, लाइसंस आजाएगा तीन-चार दिन में या फिर एक अफते में, तो ऐसा कुछ सिस्टम रहता है, ड्राइविंग टेस्ट का, मैं तो बहर जगे चला लेता हूं, ट्रैफिक में चला लेता हूं भीडबाड में, पतली गलियों में, उबडखाबड में, पहाड़ों में, वैसे एकदम तो परफेक्ट नहीं हुआ हूं मैं अभी तक भी, लेकिन यहीं कि चला लूँगा कहीं भी, धीरे-धीरे करके, तो ड्राइविंग टेस्ट पास करने के लिए, सबसे पहले तो आपक कि प्रैक्टिस करनी है, गाड़ी चलाने की प्रैक्टिस नहीं करनी रोड पे, कि रोड पे कैसे चलाते हैं, ट्रैफिक में कैसे चलाते हैं, जो वहाँ पर टेस्ट होते हैं, उसकी प्रैक्टिस करनी है, उसके लिए आप कोई पार्क ढूंड सकते हो, कोई ग्राउंड ढू तो उस जगे पे न, रिवर्स पार्किंग के लिए भी जगे ऐसी बन रखी है, एट बनाने के लिए भी बन रखा है, पैरलल पार्किंग बन रखी है, तो इसलिए मेरे को बहुत असानी होती थी वहाँ पर प्रैक्टिस करने में, और यह लगा लो मैंने पंदरा बीज दिन ल एक बार वह पास कर लोगे तो सारी चीज़े ही हो जाएंगी पास मेरे को तो वही सबसे ज़्यादा मुश्किल लगता है बाकी और लोगों का पता नहीं तो अभी आपको उस जगह पे लेके चलता हूँ तो फाइनली पहुच चुका हूँ मैं उस जगह पे तो इस्टार्ट करते हैं अपने पहले टेस्ट से वैसे पहला टेस्ट तो एस फॉर्मेशन होता है रिवर्स एस फॉर्मेशन लेकिन हम सबसे पहले चड़ाई वाला क्योंकि वही सबसे पहले आ रखा है तो देखो उसमें क्या होता है ऐसे सामने चड़ाई है ना ऐसी चड़ाई आएगी चड़ाई में वह बोलेंगे एकदम रोक दो अब मैं यहाँ पर एकदम रोक देता हूँ वहाँ पर बॉक्स अबना होता है उसके अंदर अंदर रोक यह नी बॉक्स के बाहर रोक रहे हो फिर अब आपको गारी चलानी है लेकिन पीछे नि जानी चीए देखों वहां पर इस से भी कम होती है चैड़ाई अब आपको क्या करना है इसमें आप दो तरीके से चला सकते हो तो हैंड भ्रेक खीच के चला सकते हो यह बिना हैंड भ्रे गेर डालूँगा और क्लच छोड़के रेज दूँगा अब गाड़ी उठने की कोशिस कर रही है लेकिन उठनी पाती क्योंकि हैंडब्रेक खीची है फिर वैसी आपको हैंडब्रेक डाउन कर देनी है जैसे मैंने करी बस ऐसे आप टैस्ट पास कर लोगे अराम से और दूसर अन Britain उता है एक फोड़ा communication के लिए एटसा बन रखा है को मैंद से बहुत कि बहुत हैतना मुश्खिल नहीं होता इसमें बस ऐसे एट बनाना होता है और जिस तरह स्टेरिंग मोड़ेी उस तरफ का इंडिगेटर देना उता है जैसे इस तरफ मोड़ रहा हूं तो इधर का आप इधर का दे देना है और इतनी स्पीड में करना जितनी स्पीड में कर रहा हूं एकदम स्लो स्लो करना है ऐसे इतना स्लो करना आपको इतना स्लो बस इतना एकदम स्लोली स्लोली वैसे indicator देना ना किसी किसी RTO में compulsory होता है और कहीं कहीं नहीं होता तो वो देख लेना rules पूछ लेना rules वैसे बताई देते हैं वो test लेने से पहले अब आपको दिखाता हूँ parallel parking parallel parking की practice में यहाँ पे करता था देखो यहाँ पे ना ऐसे box से बन रखे है और seat belt पहन के रखना अभी तो फिलाल मैं उतार रहा हूँ आपको दिखाने के लिए seat belt नहीं पहन होगे न वैसी fail कर देंगे वो तो देखो कुछ ऐसे box बन रखे हैं यहाँ पे एक मिनट end brake खीच देते हैं तो देखो कुछ ऐसे box से बन रखे हैं अब मैं क्या करूंगा इस वाले box पे लगाऊंगा parallel parking करके और parallel parking के लिए पहले गाड़ी को आगे ले जाना पड़ता है फिर एक तरफ steering काट के राइट तरफ पीछे की तरफ लाना पड़ता है अभी आपको समझाता हूँ गाड़ी में बैठके अरे मक्खी भी आगई मेरे साथ चल बार जा तो parallel parking के लिए आपको क्या करना पड़ता है सबसे पहले तो गाड़ी को आगे ले जाना पड़ता है गाड़ी आगे ले गया अब आपको डालना है reverse gear और steering काट देना है right की तरफ और entry लेनी है box के अंदर box के अंदर मेरी entry हो चुकी है अब थोड़ा से steering सीधा कर देना है थोड़ी गाड़ी अंदर जाएगी अब एक तरफ काट देना है left की तरफ और थोड़ी सी अलकी सी आगे कर देंगे हम गाड़ी को अब चेक करते हैं हमारी गाड़ी perfectly parallel parking हुई है box के अंदर यह नहीं हुई तो यह देख लो box के अंदर आ चुकी है यह देख रहे हो एकदम perfect gap है इधर भी और इधर भी और पीछे का gap भी देख लो और आगे का gap भी देख लो तो लगबग इतना ही space होता है वहाँ पे वैसे तो मेरी छोटी सी गाड़ी है लेकिन जिसकी बड़ी गाड़ी होती है उसको थोड़ी दिक्कत होती है देख रहे हो कि अब perfectly मैंने पार्क कर दी parallel parking और अब एक टेस्ट और बसता है वो है reverse s formation reverse s formation की practice भी मैंने यही करी थी तो देखो reverse s में मैं क्या करता था वहां सीधा ले जाता था वहां तक गाड़ी फिर वहां से reverse करकर के करकर के और यहां से अंदर पार्किंग में लगा देता था तो यहां पर मैं practice करता था reverse s formation की और आपको भी ऐसे ही करनी है तो इन सारी चीजों की practice आपको लगभग 15-20 दिन करनी है एक दम अच्छे से और एक तो वहां पर डर भी बहुत लगता है जब test देते है ना तो इनसान nervous हो जाता है हाथ डंग से चलते नहीं है पैर डंग से चलते नहीं है इसलिए अगर practice रहती है तो थोड़ा confidence रहता है इनसान अच्छे से test दे पाता है वैसे practice करने के बाद भी डर लगता है पर होने के chance बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो इसलिए कभी भी जाओ तो अच्छे से practice करके जाना बिना practice के गलती से मच चले जाना पैसे भी waste होएंगे time भी waste होगा और आप पास भी नहीं हो पाओगे practice करके जाना बढ़िया 15-20 दिन ताकि एक बार में पास हो जाओ और कोई फरक नहीं पड़ता आपको रोड पे कितनी चलानी आती है जितनी आपने practice की होती है ना उससे फरक पड़ता है practice अच्छी होगी तो आप जल्दी पास हो जाओगे एक बार में practice नहीं होगी और आपको रोड पे कितनी अच्छी चलानी आती हो आप पास नहीं हो चाइब तो बहुत सारे मेरे जैसे लोग जिनको रोड पर डंक से गाड़ी चलानी नहीं आती वो भीपास हो जाते हource आप तो वालो या गाड़ी को चलानी दे ऐख रहा हूं एक साथ यह यह म connect सिखने के लिए खरीदी थी बबहुत अब टही Tam अभी मेरे को तीन-चार महीने हो चुके हैं और एक बार भार से देख लो मेरी गाड़ी कुछ ऐसी दिखती है टाटा नैनो यह देख रहे हो क्या बढ़िया लग रही है क्योंकि वहाँ पर मैंने ऐसे भी लोग देखे हैं जो फॉर्चोनर ऐसी गाड़ी ले जाते हैं इनोवा फिर टेस्ट में फेल हो जाते हैं तो फाइनली नैनो को लेके पहुच चुका हूँ वापिस घर और इसी के साथ इस वीडियो को यही पर ही एंड कर देते हैं अब आप से मिलता हूं कल अगली वीडियो में जैहिंद